नमस्कार दूस्तो रियल पॉइंट में एक बर फिर्ट से आपका स्वागत है दूस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगी कि पीजा हर्ट अप्लिकिसन आपके मोबाल में नहीं चल रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल कर सकते हैं जहां आप भी इस प्रॉब्लम को सॉल करना चाते हैं तो आज की इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पुरा दिखना तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को उपन करना है प्ले स्टोर को उपन करने के बाद जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको पीजा कैसी ट्रिक बताऊंगा जिसके मादिम से पीजा अर्ट अप्लिकेशन ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा तो गई सबसे पहले आपको अपने ओवल की सेटिंग को ओपन करना है अपने ओवल की सेटिंग को ओपन करने के बाद गई जहाँ पर आप दीख सकते हैं यहाँ पर अपने mobile की setting open हो चुकी है और गई जहाँ पर आपको scroll down करते हुए नीचे की और आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको apps का option देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको click करना है यहाँ पर click करने के बाद गई जहाँ पर आपको manage apps के option पर click करना है manage app के option पर click करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको manage app में कई सारे application देखने को मिल जाती है तो गई यहाँ पर आपको search bar में search करना है pizza heart search करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको pizza heart के option पर click करना है यहाँ पर click करने के बाद गई जहाँ पर आपको clear data का option देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको click करना है यहाँ पर click करने के बाद गई जहाँ पर आपको clear all data के option पर click करना है और गई जहाँ पर आपको ok पर click करना है ओके पर क्लिक करने के बाद गई जहांपर आप देख सकते हैं यहांपर पीजार्ट अप्लिकेशन का ओल डाटा कलियर हो चुका है तो गई जहांपर आप देख सकते हैं इस तरह से पीजार्ट अप्लिकेशन आपके मुबल में नहीं चल रही थी तो PGA Art application का all data clear करने के बाद PGA Art application आपके mobile में open होना start हो जाएगा तो गईज इस तरह से आप PGA Art application की problem को solve कर सकते हैं तो गईज कैसा लगा ही वीडियो आप आम में comment करके जरूर बताए और अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लिजिए और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा देजिए जिससे आने वाली वीडियो की नाटिफिकेशन आपको मलते रहेगी